Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे SUPPOSITORY BASE के बारे में। तो हम सीखने वाले हैं GLYCERO-GELATIN BASE के बारे में एंड SYNTHETIC FATS के बारे में कि जो SUPPOSITORY को बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो यहाँ पे आप जो टाइटल स्लाइड में देख रहे हैं कि ये ग्लिसरीन की SUPPOSITORY देख रहे हैं, फिर ग्लिसरीन SUPPOSITORIES फॉर इन्फेंट की जिसके अंदर ग्लिसरॉल जो है वो मेन इंग्रेडिएंट है। तो ये SUPPOSITORY का जो मेन बेसिक कॉन्सेप्ट है वो हम सीखेंगे कि किस तरह से ये टाइप के SUPPOSITORIES को प्रिपेयर किया जाता है एंड वो बनाने के लिए कौन से मटेरियल यूज़ किए जाते हैं, कौन से इंग्रेडिएंट यूज़ होते हैं कि जिसको हम कहते हैं कि GLYCERO-GELATIN BASE and SYNTHETIC FATS। तो इसके बारे में हम स्टडी करते हैं ये वीडियो लेक्चर में। EXPERT LECTURE BY AMAR sir, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PharmaRocks. Thank you for be in 1 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं स्टडी मटेरियल को, test series and video lecture PharmaRocks के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करें Android application Google Play Store पर से, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर से पे उसको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो पार्ट वन वीडियो लेक्चर में हमने सीखा था कि व्हाट आर द SUPPOSITORIES। तो SUPPOSITORIES क्या है? तो SUPPOSITORY की जो semi-solid dosage form है और इनको यूजुअली हमारी बॉडी कैविटीज़ के अंदर इंसर्ट किया जाता है कि जैसे कि वजाइनल कैविटी है, यूरेथ्रल कैविटी, रेक्टल है, ईयर एंड नजल जैसे बॉडी कैविटीज़ के अंदर इंसर्ट किया जाता है और वहाँ पे वो अपनी local as well as systemic action provide करते हैं और body temperature पे ही वो अंदर melt हो जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं एंड कई बार वो dissolve हो जाते हैं। तो इस तरह से अपनी वो फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं। तो ये हमने पार्ट वन में सीखा था। फिर जाना था कि टाइप कौन से होती है अलग अलग SUPPOSITORIES के। तो रेक्टल SUPPOSITORIES होती है, वजाइनल होती है, urethral SUPPOSITORIES, nasal bougies and ear cone की जो ईयर SUPPOSITORIES को ईयर कॉन्स कहा जाता है। फिर उसके शेप के बारे में हमसे सीखा, तो ये भी काफ़ी मोस्ट आईएमपी टेबल है एंड साइज एंड वेट। तो ये पार्ट वन में सीखा। फिर पार्ट टू के अंदर हमने SUPPOSITORY BASE के बारे में समझा, उसका क्लासिफिकेशन की SUPPOSITORY बनाने के लिए जो हम एक्सिपिएंट यूज़ करते हैं उनको कहा जाता है SUPPOSITORY BASE। बिकॉज कोई भी जब dosage form आप डिज़ाइन करते हैं तो उसके अंदर दो कंपोनेंट होते हैं। एक कंपोनेंट रहता है ड्रग और ड्रग के साथ ज़रूरी है प्रॉपर एक्सिपिएंट का यूज़ करना। तो ड्रग तो हमें पता है कि जो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट है वो हमारे लिए काम करती है एज ए ड्रग, लाइक पैरासीटामोल है, डाइक्लोफेनेक है, तो वो हो गए अलग अलग ड्रग्स। बट ड्रग के साथ मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है एक्सीपिएंट की। तो suppository बनाने के लिए हम जो भी excipients वगैरह यूज़ करते हैं उनको कहा जाता है suppository base. तो ये suppository base either hydrophilic होते हैं या फिर hydrophobic होते हैं। साथ में उनके पास ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है कि वो बॉडी टेम्परेचर के पे melt हो जाते हैं कि बॉडी टेम्परेचर हमारा 37 होता है तो 37 से कम टेम्परेचर पे वो इजीली melt हो जाते हैं। साथों साथ जो हमारी कैविटीज़ है orifice like vaginal cavity, rectal, वहाँ पे dissolve भी हो जाते हैं। और फिर क्या करेंगे, अपने अंदर रहा जो मेडिकेशन है उसको अच्छे से रिलीज़ करवाएंगे। तो suppository बनाने के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है बेस की। बेस जो है वो जितना प्रॉपर आप सिलेक्ट करोगे उसके बेसिस पे आपकी suppository जो है वो काफ़ी अच्छी बनेगी। और आपका टारगेट ये होता है कि आप ऐसा बेस सिलेक्शन करें कि जो आपकी बॉडी टेम्परेचर पे इजीली आसानी से melt हो जाए। तो ये क्लासिफिकेशन हमने समझा था कि ओलिएजिनस बेस की जो फैटी बेसिस कहे जाते हैं कि जिसके अंदर कोकोआ बटर की हमने डिटेल स्टडी की प्रीवियस लेक्चर के अंदर, synthetic fats के बारे में हम आज सीखेंगे, और हाइड्रोजनेटेड ऑयल मतलब कि जो हाइड्रोजनेटेड किए हुए जो अलग अलग ऑयल्स होते हैं वो भी यूज़ किए जाते हैं suppository बनाने के लिए। फिर एक्वियस बेस की जो hydrophilic base हम कहते हैं कि GlycerOgelatin है वो भी आज सीखेंगे। फिर अपकमिंग लेक्चर में सोप ग्लिसरीन, मैक्रोगोल के बारे में स्टडी करेंगे एंड लास्ट में सीखेंगे कि कौन से अलग अलग इमल्सिफाइंग बेस की जिसको हम कहते हैं वाटर डिस्पर्सिबल अलग अलग सिंथेटिक बेस की लाइक विटेसोल है, मासा एस्टेरिनम है एंड मासापॉल। तो आज जो हम स्टार्ट करते हैं सिंथेटिक फैट से कि सिंथेटिक फैट्स मतलब कि जो आपके अलग अलग जो हम ऑयल्स यूज़ करते हैं उनका हाइड्रोजनेटेड ऑयल जो हम कहते हैं वो ऑयल यहाँ पे यूज़ किया जाता है कॉम्बिनेशन के अंदर। A substitute of Theobroma oil, a number of hydrogenated oil. यहाँ पे समझिए जो अलग अलग हाइड्रोजनेटेड ऑयल है, ये कॉन्सेप्ट आपको खास समझना है कि जो सिंथेटिक फैट है तो हाइड्रोजनेटेड ऑयल कौन से कि जैसे कि जो हम एडिबल ऑयल यूज़ करते हैं कि जो खाद्य तेल कहे जाते हैं अलग अलग, अराचिस ऑयल है, कोकोनट ऑयल है, पाम ऑयल है, फिर stearic acid and mixture of oleic and stearic acid are recommended. यहाँ पे फिर से आप समझिए कि ये यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या है। तो जो सिंथेटिक फैट है, सिंथेटिक फैट में क्या किया जाता है, मिक्सचर बनाया जाता है। एक आपके पास है ये आपके ये ऑयल्स अलग अलग, तो ऑयल प्लस उसके साथ दूसरा जो इंग्रेडिएंट मिक्स होगा that is a stearic acid use किया जा सकता है, या फिर ऑलिक एसिड, या फिर दोनों कॉम्बिनेशन में भी यूज़ किए जाते हैं। तो इस तरह से प्रॉपर मिक्सचर तैयार होगा ऑयल प्लस अलग अलग ये एसिड के एसिड के अंदर आप स्टीयरिक एसिड यूज़ करते हैं या फिर ऑलिक एसिड या फिर दोनों का कॉम्बिनेशन कि S for stearic acid, O for oleic acid, दोनों का कॉम्बिनेशन या फिर आइदर और के तौर पे, और साथ में कोई भी ये हाइड्रोजनेटेड ऑयल के, चाहे आप एडिबल ऑयल यूज़ करें, arachis oil, coconut, palm oil, तो ऐसे बहुत सारे अलग अलग एडिबल ऑयल्स के हमें ऑप्शंस जो है वो मिल जाते हैं ये इस टाइप के सिंथेटिक फैट्स के प्रिपरेशन के अंदर। तो यहाँ पे आप जो डायग्राम में देख रहे हैं कि ये वाला ऊपर ये जो ऑयल देख रहे हैं that is a palm oil, कि ये आप देख रहे हैं ये पाम ऑयल है। नीचे वाला जो आप देख सकते हैं that is a peanut oil की, जिसको हम अराचिस ऑयल भी कहते हैं। तो ये ऑयल और उसके साथ कॉम्बिनेशन में जो स्टीयरिक एसिड है, ओलिक एसिड वगैरह यूज़ किए जाते हैं। And synthetic suppository base are by hydrogenation and subsequent heat treatment of vegetable oil such as palm oil and arachis oil. कि यूजुअली यहाँ पे पॉपुलरली पाम ऑयल को यूज़ किया जाता है और अराचिस ऑयल की, जिसको हम ये पीनट ऑयल जो है वो कहते हैं। तो जो मूंगफली का जो तेल होता है इसकी बात हो रही है यहाँ पे कि जिसको हम अराचिस ऑयल कहते हैं, पीनट ऑयल भी कहते हैं। तो उसके साथ ये जो आप अलग-अलग जो स्टीयरिक एसिड की बात कर रहे हैं, ओलिक एसिड, तो उसके साथ कॉम्बिनेशन में हाइड्रोजिनेशन के प्रोसेस करके ये बेस बनाए जाते हैं। एंड इनके हम एडवांटेज देखें तो यहाँ पे देखो ये जो पीनट बटर आप देख रहे हैं और उसको यूटिलाइज करके उसका जो ऑयल यूटिलाइज करके इस टाइप के जो सिंथेटिक फैट्स बनाए जाते हैं। और ये सिंथेटिक फैट्स का हम बेनिफिट देखें थियोब्रोमा ऑयल के कंपेयर में कि जो कोकोआ बटर हम कहते हैं, तो their solidifying points are unaffected by over heating. कि जैसे हमने सीखा था कि आपने पार्ट टू वीडियो लेक्चर देखा होगा अच्छे से, तो उसमें हमने एक प्रॉब्लम डिस्कस किया था कोकोआ बटर का कि उसके तीन अलग-अलग फॉर्म है पॉलीमॉर्फिज्म के अंदर, एक अल्फा फॉर्म है, एक बीटा और तीसरा था गैमा फॉर्म। अब ओवर हीटिंग करते तो कई बार अल्फा एंड गैमा की जो अनस्टेबल फॉर्म है वो तैयार होते हैं, और कई बार जब प्रॉपर हीटिंग होती है तो बीटा फॉर्म की जो स्टेबल है वो मिलता है। तो प्रॉपर हीटिंग के अंदर ध्यान रखना पड़ता है कि जब आप थियोब्रोमा ऑयल मतलब कि कोकोआ बटर को यूज़ करते हैं कि प्रॉपर आपको स्टेबल बीटा फॉर्म मिले और उनके जो सॉलिडिफाइंग पॉइंट जो है वो अफेक्ट होते हैं टेम्परेचर से, ओवर हीटिंग से। जबकि यहाँ पे Unaffected यहाँ पे वर्ड लिखा है कि चाहे आप जितना भी टेम्परेचर हाई करते हैं ओवर हीटिंग के अंदर, इनके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो अनअफेक्टेड बाय ओवर हीटिंग। उसके बाद they have a good resistance to oxidation because their unsaturated fatty acid have been reduce. यहाँ पे जो हाइड्रोजनेशन किया जाता है उसके कारण जो अनसेचुरेटेड फैटी एसिड जो होते हैं वो क्या हो जाते हैं, यहाँ पे रिड्यूस होते हैं। जिससे आपने देखा था कि कोकोआ बटर के अंदर जो रेंसिडिटी का प्रॉब्लम आता था, ऑक्सीडेशन का प्रॉब्लम आता था, ये इस टाइप के जो सिंथेटिक बेस के अंदर वो प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होता है। तीसरा हम देखें तो no mould lubricant is required. Cocoa butter में क्या करना पड़ता था, मोल्ड के लिए लुब्रिकेशन जो करना पड़ता था कि जब आप इसको मेल्ट करके इस टाइप का ये जो मोल्ड होता है और उसके अंदर ये जो इस टाइप के हॉल होते हैं उसके अंदर आप जो है उसको पोर करते हैं, तो ये मोल्ड के जो ओरिफिस होते हैं उसको अच्छे से लुब्रिकेट करना होता है। बिकॉज कोकोआ बटर क्या होता है कि वहाँ पे स्टिकीनेस का प्रॉब्लम आता था कि कोकोआ बटर का जो बेस है वो स्टिक हो जाता है ये मोल्ड के अंदर, तो प्रॉपर लुब्रिकेशन करना पड़ता है। जबकि यहाँ पे no mould lubricant is required because they contrast significantly on cooling, कि जैसे कूल करते तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होता स्टिकीनेस का यहाँ पे, जिसके कारण मोल्ड लुब्रिकेशन की ज़रूरत नहीं है सिंथेटिक फैट्स के अंदर। And they produce colourless, odourless and elegant suppositories, कि इसको यूज़ करने से आपको कलरलेस मिलती है suppositories, ऑर्डरलेस एंड एलिगेंट, मतलब कि आप बहुत सारे अलग-अलग शेप भी उसके बना सकते हैं बिकॉज इनके अंदर कोई ऐसा स्टिकीनेस का प्रॉब्लम नहीं आता, ना ही ओवर हीटिंग से वो अफेक्ट होती है। तो ये सब बेनिफिट्स आपको मिलते हैं सिंथेटिक फैट्स के अंदर। तो यहाँ पे देखो, ये जो आप देख रहे हैं कि जो स्टीयरिक एसिड की हमने बात की थी, इस टाइप का जो स्टीयरिक एसिड यूज़ किया जाता है ऑयल के हाइड्रोजनेशंस के अंदर, ऑलिक एसिड भी यूज़ किए जाते हैं इस तरह से। So their emulsifying and water absorbing capacity are good, कि जो सिंथेटिक फैट्स होते हैं उनकी हम बात करें तो जो emulsifying and water absorbing capacity है, कि वाटर को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी उनकी कोकोआ बटर के कंपेयर में अच्छी है। They usually contain a proportion of partial glyceride, some of which example glyceryl monostearate. उनके पास क्या है, ग्लिसराइड्स है। अब हमें पता है कि ग्लिसराइड जो होते हैं, ग्लिसरॉल्स होते हैं, उनके अंदर ओ एच ग्रुप अच्छे से होता है। अब ओ एच ग्रुप होता है तो अच्छे से हाइड्रोजन बॉन्ड क्रिएट होगा कि एच बॉन्ड ओ एच जो हम बात करते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड अच्छे से फॉर्म हो सकते हैं, जिसके कारण वाटर को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी ये बेस के पास काफ़ी अच्छी है। So glyceryl monostearate are water in oil emulsifying agent and therefore their emulsifying and water absorbing capacity are good. तो ये बेनिफिट मिलता है कि जब आप SYNTHETIC FATS बनाते हैं अलग-अलग एडिबल ऑयल को यूज़ करके टू प्रिपेयर द SUPPOSITORIES, कि जिसके बेनिफिट्स हमें मिलते हैं ओवर द थियोब्रोमा ऑयल के। ज़रूर से जो स्टूडेंट डायरेक्टली ये PART-3 देख रहे हैं, ज़रूर से डिस्क्रिप्शन में जाके पार्ट 2 को ज़रूर से देखिए कि जिसमें डिटेल में SUPPOSITORY BASE के अंदर थियोब्रोमा ऑयल का डिटेल में हमने अच्छे से वहाँ पे आपको एक्सप्लेनेशन दिया है। फिर जो डिसएडवांटेज भी है ये SYNTHETIC FATS के, तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होता है कि, अ, ये SUPPOSITORIES कई बार ब्रिटल बनती है। ब्रिटल मतलब कि जैसे हम मिरर होता है, ग्लास होता है कि ग्लास जैसे ही नीचे गिरता है तो वैसे उसका ब्रेक हो जाता है। वैसे तो हार्ड है बट जैसे हाथ में से गिरता है तो वो ब्रेक हो जाता है, मतलब कि ब्रिटल प्रॉपर्टी है इसके अंदर कई बार अचीव होती है। So they should not be cool in refrigerator. Refrigerator में उनको कूल ना करें because they become brittle if cool quickly. तो अगर आप जैसे कोकोआ बटर के अंदर करते हैं वो टेक्निक यहाँ पे यूज़ करेंगे कि रैपिड कूलिंग करेंगे या फिर रेफ्रिजरेटर में रखेंगे, आइस के अंदर रखेंगे, तो ये SUPPOSITORIES आपकी ब्रिटल हो सकती है। तो ये खास ध्यान रखिए, ये उनका एक डिसएडवांटेज है। तो उनको नॉर्मली ही कूल होने देना चाहिए। एंड कुछ एडिटिव्स जैसे कि 0.05 polysorbate 80, 0.05% polysorbate 80 help to correct this fault. ये फॉल्ट को समझो कि आपको क्लियर करना है तो SUPPOSITORY बनाते वक्त 0.05% पॉलीसॉर्बेट 80 उसके अंदर ऐड करके ये प्रॉब्लम को आप ओवरकम कर सकते हैं, उसका सॉल्यूशन ला सकते हैं। फिर जो है डिसएडवांटेज की, they produce more fluid than Theobroma oil when melted. At this stage sedimentation rate is greater. ये खास समझिए कि जो मोर फ्लूइड की जो बात की जाती है, मोर फ्लूइड मतलब कि जैसे कि मेल्ट करने के बाद आपको ज़्यादा फ्लूइड यहाँ पे मिलता है। कि आपने समझो कि ये बेस लिए थे इसके इस तरह से और चाइना डिश के अंदर उसको अच्छे से आपने गर्म किया, तो गर्म करने के बाद जो मेल्ट होता है इस तरह से अच्छे से समझो कि यहाँ तक मेल्ट हो गया है और ये पूरा आपको मिल गया है उसका लिक्विड फॉर्म। तो ये लिक्विड फॉर्म आपको जो है वो प्रॉपर मिल गया है। अब आप क्या करते हैं, इसके अंदर समझो कि आप ड्रग पार्टिकल्स मिक्स करते हैं। तो ड्रग पार्टिकल क्या होगा कि ये काफ़ी लिक्विड टाइप होगा, वाटरी टाइप होगा, तो उसके कारण क्या होगा कि इसकी विस्कोसिटी कम होगी। यहाँ पे डिस्कस कर रही करने की बात है, दैट इज़ ए विस्कोसिटी। अब विस्कोसिटी काफ़ी कम होगी, जिसके कारण जो भी आपके ये ड्रग पार्टिकल्स है वो जल्दी से नीचे ऐसा सेडिमेंट हो जाएंगे।
Compare to the theobroma oil. क्योंकि थियोब्रोमा ऑयल थोड़ा विस्कस रहता है इसके कंपेयर में, जबकि इसको विस्कोसिटी कम है मेल्ट करने के बाद, जबकि थियोब्रोमा ऑयल की विस्कोसिटी थोड़ी ज़्यादा रहती है। विस्कोसिटी ज़्यादा होने के कारण उसमें सेडिमेंटेशन रेट कम है। यहाँ पे विस्कोसिटी कम होने के कारण सेडिमेंटेशन रेट ज़्यादा है, जबकि थियोब्रोमा ऑयल में विस्कोसिटी ज़्यादा होने के कारण सेडिमेंटेशन रेट वहाँ पे कम होता है। तो ये प्रॉब्लम होता है SYNTHETIC FATS के अंदर कई बार कि जब आप उसको मेल्ट करते हैं तो सेडिमेंटेशन रेट आपको ज़्यादा मिलता है। इसलिए यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होगा, जल्दी से आपके ड्रग पार्टिकल नीचे सेडिमेंट हो रहे हैं तो आपको प्रॉपर कंटिन्यूसली स्टरिंग करता रहे, करना रहे, रहेगा। जितना आप अच्छे से स्टर करते रहेंगे, अच्छे से ग्लास रॉड से समझो कि वहाँ पे स्टरिंग करते रहते हैं, तो उससे ये सेडिमेंटेशन को आप अवॉइड करवा सकते हैं। फिर उसकी थिकनेस एनहांस करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, तो उसके अंदर जो मैग्नीशियम स्टीयरेट है उसको ऐड कर सकते हैं, बेंटोनाइट डाल सकते हैं, colloidal silicon dioxide may be added to reduce this problem कि जो विस्कोसिटी एनहांस करनी है सेडिमेंटेशन रेट को जो ग्रेटर है उसको रिड्यूस करना है, तो जैसे हम सस्पेंशन के अंदर सस्पेंडिंग एजेंट ऐड करते हैं कि जिससे सेडिमेंटेशन रेट हम कम कर सके, तो सेम लाइक that यहाँ पे भी आप SYNTHETIC FATS से जब SUPPOSITORY बना रहे हैं, सेडिमेंटेशन ज़्यादा हो रहा है, तो वो प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं by adding this type of agent like magnesium stearate, bentonite, colloidal silicon dioxide. तो ये प्रॉब्लम हमने यहाँ पे सॉल्व कर लिया कि जो पहले हाई रैपिड कूलिंग से जो ब्रिटलनेस आती थी तो उसके लिए पॉलीसॉर्बेट एट ज़ीरो ऐड किया। विस्कोसिटी कम होने के कारण जो सेडिमेंटेशन ज़्यादा होता था तो ये सेडिमेंटेशन रेट जो ग्रेटर है उसको डाउन करने के लिए आपने ये थिकनर्स के जो थिकनिंग एजेंट कहे जाते हैं, सस्पेंडिंग एजेंट कहे जाते हैं, वो आप ऐड कर सकते हैं SUPPOSITORY बनाते वक्त। अब बात आती है जो दूसरे हमारे base, that is a water soluble and water miscible base. काफ़ी मोस्ट आईएमपी टॉपिक SUPPOSITORIES के अंदर की जो एक्वियस बेस की बात की जाती है कि एग्जाम के अंदर कई बार पूछा जाता है कि write a short note and aqueous base use in a preparation of suppository, या फिर write a short note on a GLYCERO-GELATIN BASE, soap glycerine base या फिर मैक्रोगोल बेस के बारे में इंडिविजुअल एग्जाम्स के अंदर पूछा जाता है। तो सबसे पहले समझिए water soluble and water miscible bases क्या है। तो वाटर सॉल्युबल मतलब कि वाटर के अंदर अच्छे से dissolve हो जाएगी। लाइक आपने ये बीकर लिया है, ये बीकर के अंदर समझो कि आपने यहाँ तक हंड्रेड एम एल जितना वाटर जो है वो लिया है कि हंड्रेड एम एल इसके अंदर वाटर है।
अब समझो कि आप इसके अंदर ग्लिसरीन ऐड करते हैं कि ये वाला मैं ग्लिसरीन लेता हूँ, तो ग्लिसरीन ऐड करते तो ग्लिसरीन इसके अंदर अच्छे से dissolve हो जाएगा कि अच्छे से आप अंदर एक ऐसा ग्लास रॉड रखते हो और ग्लास रॉड से जब उसको स्टर करोगे तो ग्लिसरीन आसानी से वाटर के अंदर dissolve हो जाएगा। उसी तरह से आप उसके अंदर फिर जिलेटिन भी ऐड करते हैं तो भी जिलेटिन जो हमें पता है कि वो वाटर सॉल्यूबल कंपाउंड है, तो जिलेटिन भी जब उसके अंदर आप ऐड करोगे तो अच्छे से dissolve हो जाएगा और एक जेल लाइक स्ट्रक्चर जो है वो फॉर्म करेगा, जेल लाइक स्ट्रक्चर। तो इसी के कारण ये जो आपके बेस मटेरियल है कि चाहे आप ग्लिसरीन यूज़ करते हैं, जिलेटिन यूज़ करते हैं, सोप ग्लिसरीन, मैक्रोगॉल, तो ये आसानी से वाटर के अंदर क्या हो जाते हैं, सॉल्यूबल हो जाते हैं एंड इनको इसी के कारण वाटर मिसिबल बेस कहा जाता है कि वाटर के अंदर उनकी मिसिबिलिटी काफ़ी अच्छी है, आसानी से वाटर के अंदर जो है ये dissolve हो जाते हैं। तो यही है उनका main concept water soluble base का। तो इनका फ़ायदा ये है कि दे dissolve और disperse in vaginal and rectal secretions, कि जब आप इसकी वजाइनल suppository बनाते हैं, रेक्टल suppository बनाते हैं, तो ये बेस आसानी से dissolve हो जाएंगे रेक्टल के जो सिक्रेशंस एंड वजाइनल सिक्रेशंस के साथ। And this bases are water soluble. When we mix them with water, dissolve in water and make aqueous solution of it and we can use it for preparation of suppository. तो यही है मेन कॉन्सेप्ट की जो मैंने अभी प्रीवियस भी आपको समझाया कि जो बीकर के अंदर आप पानी लेते हैं उसमें वाटर, जो वाटर है हमारा उसके अंदर अब आप ग्लिसरीन मिक्स करते हैं, जिलेटिन, तो वो आसानी से dissolve हो जाएंगे और वो सॉल्यूशन जो कहा जाएगा उसको हम कहेंगे एक्वियस सॉल्यूशन। और ये एक्वियस सॉल्यूशन आप यूज़ करोगे suppository बनाने के लिए, जिससे के कारण उसको एक्वियस बेस या फिर hydrophilic बेस भी कहा जाता है। तो ये वाला कॉन्सेप्ट है यहाँ पे कि this is a mixture of glycerol. यहाँ पे कौन से मिक्सचर है, तो सबसे पहले है यहाँ पे ग्लिसरॉल है कि जिसको हम ग्लिसरीन भी कहते हैं, साथ में है water and made into a stiff jelly. Jelly जैसा आप बनाओगे बाय एडिंग द जिलेटिन. तो यहाँ पे देखो पूरी फॉर्मूला, सबसे पहले आपके पास ग्लिसरॉल है, साथ में वाटर है और जिलेटिन, ये तीनों का प्रॉपर आप कॉम्बिनेशन बनाएंगे और जिससे जो बेस तैयार होगा उसको कहा जाता है GlyceRO-GELATIN BASE. कि ग्लिसरीन है इसलिए ग्लिसरो, जिलेटिन है इसलिए जिलेटिन, और वाटर ऐड करने से प्रॉपर एक जेल लाइक स्ट्रक्चर तैयार करके देता है, जिसके कारण उसको ये जो सॉल्यूशन आपका तैयार हुआ एक्वियस सॉल्यूशन, उसको हम कहते हैं GlyCERO-GELATIN BASE. So it is used for the preparation of jellies, suppositories and pessaries. The stiffness of the mass depend upon the proportion of gelatin used, which is adjusted according to its use.
जो स्टिफनेस आपको चाहिए प्रॉपर कि कंसिस्टेंसी कितनी चाहिए, तो वो डिपेंड करता है आप कितना जिलेटिन उसके अंदर ऐड करते हैं। बिकॉज आपको पता है कि ग्लिसरॉल एंड वाटर तो दोनों लिक्विड डोजेस टाइप लिक्विड ही है। ग्लिसरॉल भी लिक्विड dosage form है, वाटर भी लिक्विड हुआ, बट जिलेटिन जो है वो सॉलिड होता है। तो ये सॉलिड कंपोनेंट आप वाटर और ग्लिसरीन के अंदर कितने अमाउंट में ऐड करते हैं उसके अकॉर्डिंग टू आपको जो है उसकी विस्कोसिटी मिलेगी। कि अगर आप जिलेटिन ज़्यादा ऐड करते हैं तो ज़्यादा विस्कस बनेगा, जिलेटिन कम ऐड करते हैं तो कम विस्कस बनेगा। तो यहाँ पे आप देखो एक suppository यहाँ पे सैंपल दिखाई गई है, तो इस टाइप के ये suppositories तैयार होती है कि ये जो आप बेस देख रहे हैं कि जैसे आप ट्रांसल्यूसेंट देख सकते हैं उसका अपीयरेंस कि ये वाला आप देखो ग्लिसरॉल का suppository, GlyceRO-GELATIN, ये वाले भी GlyceRO-GELATIN suppositories है। तो लुक में काफ़ी ये अट्रैक्टिव रहते हैं ये suppositories कि जब आप अच्छे से वो आपका मास तैयार कर लेते हैं ग्लिसरीन, वाटर एंड ग्लिसरॉल को यूज़ करके, तो इस टाइप का ये प्रॉपर आपका बेस तैयार हो जाता है। तो base being hydrophilic in nature, ये बेस कैसा होता है, hydrophilic मीन्स वाटर लवेबल हम जो कहते हैं, hydrophilic base है। Slowly dissolve in aqueous secretion, aqueous secretions के अंदर dissolve जो है वो थोड़ा स्लोली होगा and provide a slow continuous release of medications. अब क्या होगा कि ये बेस ऐसा है कि hydrophilic नेचर में है और स्लोली dissolve होगा, क्योंकि उसका जो जिलेटिन के कारण प्रॉपर बाइंडिंग हो जाएगा, जिसके कारण स्लोली रिलीज होगा कि जैसे कोई सस्टेन रिलीज टैबलेट होती है, धीरे रिलीज टैबलेट होती है, उनके तरह ये धीरे धीरे मेडिकेशंस को जो है वो रिलीज करेगा। So GlyCERO-GELATIN base is well suited for suppositories containing belladonna extract. क्या आप उससे बेलाडोना एक्सट्रैक्ट की suppository बना सकते हैं, बोरिक एसिड की suppository बना सकते हैं, क्लोरल हाइड्रेट के suppository, bromide, iodides, iodoform and opium, ये वगैरह के suppositories जो है वो आप बना सकते हैं by using this base and translucent suppositories made by this. Translucent मतलब कि जो देखने में जो हम अलग-अलग देखते हैं कि ट्रांसपेरेंट एंड ट्रांसल्यूसेंट, तो ये इस तरह से अट्रैक्टिव ट्रांसल्यूसेंट लुक आपको मिलता है ये suppository के कारण। तो अब समझिए कि two type of gelatins are use in the suppository base. जब GlyCERO-GELATIN आप बेस यूज़ कर रहे हैं तो समझना जरूरी कि जिलेटिन कौन से टाइप का यूज़ करें। तो यहाँ पे दो टाइप के ग्लिसरीन, अ, जिलेटिन्स यहाँ पे यूज़ होते हैं GlyCERO-GELATIN suppository के अंदर। तो टाइप ए कि जिसको फार्माजेल ए कहा जाता है, खास समझिए फार्माजेल ए, या फिर type A gelatin which is made by acid hydrolysis. ये एसिड हाइड्रोलिसिस से बनाया जाता है और उसका आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट सात से नौ के आसपास होता है। On the acid side of the range behave as a cationic agent and being most effective at pH seven to eight. सात से आठ पीएच में ये काफ़ी इफेक्टिव रहता है and it is use for acidic drugs की जो एसिडिक ड्रग्स होते हैं उनके लिए आप फार्माजेल ए को यूज़ करेंगे, जिसको हम कहते हैं टाइप ए जिलेटिन। उसी तरह से जो सेकंड है टाइप बी जिलेटिन की, जिसको फार्माजेल बी कहा जाता है, तो वो यूज़ किया जाता है अल्कलाइन ड्रग्स के लिए और उसकी भी जो इफेक्टिवनेस है सात से आठ पीएच के आसपास ही है, बट डिफरेंस ये कि इसका आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट 4.7 से लेकर 5 के आसपास है, जिसके कारण ये अल्कलाइन ड्रग्स के लिए काफ़ी सूटेबल होता है, because alkaline side उसका जो रेंज है बिहेव होता है एज अ एनायोनिक एजेंट। तो सिंपली यहाँ पे एक ही कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है कि अगर आपके पास एसिडिक ड्रग्स है तो एसिडिक ड्रग्स से कि आप कोई suppository बना रहे हैं तो उस वक्त यूज़ करें आप फार्माजेल ए, because ये सूटेबल रहेगा, because इसका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट सात से नौ है और वो प्रॉपर रहेगा एसिडिक ड्रग्स के प्रिपरेशंस के लिए। और अगर आपके पास बेसिक ड्रग्स है, अल्कलाइन ड्रग्स है, तो उसके लिए आप यूज़ करें टाइप बी जिलेटिन के, जिसका आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट 4.7 से लेकर 5 के बीच में होता है, कि जिससे आपकी suppository जो है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी वाली बनेगी। तो GlyceroGelatin base के जो ऑफिशियल स्टैंडर्ड्स है वो आप समझ लीजिए। तो GlyceroGelatin base के अंदर जो एज पर ब्रिटिश फार्माकोपिया जो बेस का कंपोजिशन दिया है, स्टैंडर्ड्स दिए, तो उसके अंदर जिलेटिन 14%, ग्लिसरॉल 70% एंड बाकी का जो वॉल्यूम है आप मेकअप करेंगे बाय यूजिंग द वाटर. मतलब कि आप देखो यहाँ पे जो ग्लिसरॉल एंड जिलेटिन उसका कंपोजिशन अराउंड 84% जितना रहेगा और बाकी का आप जो है वो मेकअप करेंगे volume by using the water. कि 84 हुआ है, अब 100 करने के लिए आप बाकी का वाटर ऐड करेंगे, मतलब कि वाटर कंटेंट काफ़ी कम है इसके अंदर। क्या देखो तो बाकी का 16% जितना ही आप वाटर ऐड करेंगे उसको अप टू 100 करने के लिए। उसी तरह से आप देखो GlyceroGelatin base as per the USP, तो उसमें जिलेटिन 20% रहेगा, ग्लिसरॉल 70% एंड बाकी का 100 अप टू करने के लिए आप यूज़ करोगे वाटर। तो यहाँ पे 90% जितना जो है वो जिलेटिन एंड ग्लिसरॉल है और बाकी का सिर्फ 10% अराउंड या फिर अप टू 100 करने के लिए, 100% करने के लिए ही आप वाटर यूज़ करेंगे। मतलब कि यहाँ पे मेन कॉन्सेप्ट ये है कि वाटर कंटेंट काफ़ी कम है, जबकि ग्लिसरीन एंड जिलेटिन का कंटेंट यहाँ पे ज़्यादा है।
तो ग्लिसरीन एंड जिलेटिन का जो कंटेंट यहाँ पे ज़्यादा है तो वो आप खास है कि यहाँ पे 84 परसेंट जितना एज पर ब्रिटिश फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग टू यानी यूएसपी के अकॉर्डिंग टू 90 परसेंट जितना रहता है ये ग्लिसरीन एंड जिलेटिन। तो उसके एडवांटेजेस क्या है? तो slow release of medicine can be achieve by making it like sustain release tablet dosage form. कि ये जो आप GLYCERO-GELATIN SUPPOSITORY है ये स्लोली dissolve होगी, स्लो dissolve होगी, जिसके कारण ये क्या करेगा कि स्लो रिलीज प्रोवाइड करेगा मेडिसिन का, कि इसके अंदर जो भी मेडिसिन है वो काफ़ी स्लो रिलीज होगी। कि स्लो रिलीज होने के कारण जो सस्टेन रिलीज की जो बात आती है कि धीरे धीरे मेडिकेशन रिलीज हो, जिसके कारण ट्रीटमेंट जो है वो लॉन्ग टाइम तक से आप कर सकते हैं कि लाइक ऐसा सस्टेन रिलीज आपने डिज़ाइन किया है कि जो पेशेंट को ट्वेल्व आवर्स तक उसके सिम्टम्स में से रिलीफ दे सकता है। कि लाइक समझो कि आपने रेक्टल SUPPOSITORY बना रही है और उसके अंदर ड्रग आपने ऐड की है एनाल्जेसिक, मतलब कि आपने कोई पेन किलर जो है वो ऐड किया है। तो अगर समझो कि पेशेंट को हेमोरॉइड्स वगैरह है, पाइल्स वगैरह का प्रॉब्लम है, काफ़ी पेन हो रहा है, तो ये SUPPOSITORY यूज़ करने के बाद क्या होगा, ट्वेल्व आवर्स तक समझो कि ये SUPPOSITORY अपनी मेडिकेशन धीरे धीरे रिलीज़ करवाती है। तो जो भी पेशेंट है उसको ट्वेल्व आवर्स तक काफ़ी रिलीज़ मिलेगा कि जब समझो कि ये ट्वेल्व आवर्स तक धीरे धीरे रिलीज़ करवाती है, उससे भी कम समझो कि एट आवर्स तक है तो भी एट आवर तक भी उसको अच्छे से सस्टेन रिलीज मिल सकती है मेडिकेशन की, और उसके जो पेन सेंसेशन जो है वो काफ़ी कम हो गए। दूसरा उसका एडवांटेज है कि आप उसका लुक देखो तो लुक आपको काफ़ी अट्रैक्टिव देखने को मिलेगा कि इस टाइप के ये अट्रैक्टिव SUPPOSITORIES तैयार होती है GLYCERO-GELATIN BASE से। उसका जो टेक्सचर है कि ये आपका आउटर उसका टेक्सचर आप देखो तो काफ़ी सॉफ्ट एंड स्मूथ होता है, जिससे क्या बेनिफिट मिलते हैं कि जब आपको इंसर्ट करनी है आपके कैविटीज़ के अंदर, लाइक वेजाइनल या फिर रेक्टल कैविटी के अंदर, तो जो सॉफ्टनेस है, लुब्रिकेशन जैसा है, तो जिसके कारण इंसर्ट करने में काफ़ी आसानी होता है इन्हें body cavities due to the softness. काफ़ी सॉफ्ट होती है, जिससे आसानी से इजीली जो है वो पेशेंट उसको इंसर्ट कर सकता है उसके बॉडी कैविटीज़ के अंदर। अब जो सभी SUPPOSITORIES BASE की तरह इसके भी कुछ डिसएडवांटेज है। तो सबसे पहला जो उसका डिसएडवांटेज वो है फिजियोलॉजिकल इफेक्ट, मतलब कि ये जो SUPPOSITORY जब dissolve होती जाती है तो वो क्या करती है, वाटर कंटेंट जो है वो एनहांस कराती है, मतलब कि जो ऑस्मोसिस का जो प्रोसेस कराती है, जिसके कारण वो म्यूकस सिक्रेशन भी साथ में एनहांस करती है। साथों साथ क्या होता है, ऑस्मोसिस के कारण जो आपके rectum का जो पोर्शन है या फिर वजाइनल पोर्शन है, तो वहाँ पे ये फिजियोलॉजिकल इफेक्ट के तौर पे वहाँ पे वाटर कंटेंट जो है वो एनहांस करवा सकता है। तो उसमें भी स्पेशली हम समझो कि रेक्टल कैविटी की बात करें तो रेक्टल कैविटी में वो लैक्साटिव इफेक्ट प्रोड्यूस कर सकता है कि लूजन द स्टूल और stimulate a bowel movement, कि सॉफ्ट कर सकती है आपके स्टूल को। स्टूल जो है वो काफ़ी सॉफ्ट बना सकती है कि अगर समझो कि पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम है तो तो ये डिसएडवांटेज यूज़ बन जाएगा कि समझो कि किसी को कॉन्स्टिपेशन है और ये suppository आप दोगे तो लेक्साटिव इफेक्ट जो है उसका डिसएडवांटेज वो वहाँ पे एडवांटेज में कन्वर्ट हो जाएगा। बट समझो कि कोई नॉर्मल पेशेंट है, उसको ना ही कोई कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम है, ना ही कोई बाउल मूवमेंट रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो ऐसे पेशेंट के लिए ये डिसएडवांटेज बनेगी GlyceroGelatin suppositories, because ये suppository इंसर्ट करने के बाद क्या होता है, ऑस्मोसिस मतलब कि जो वाटर कंटेंट जो है वो स्टूल के अंदर एनहांस होता है, कि ये स्टूल का जो पोर्शन है समझो तो उसके अंदर वाटर जो है वो ऐड हो सकता है। अब स्टूल के अंदर ज़्यादा वाटर जो समझो कि ऐड होता है तो उसके कारण ये जो स्टूल है वो काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है, तो पेशेंट जो है वो डिसकम्फर्टेबल फील करता है। इवन कई बार लैक्सेटिव इफेक्ट समझो कि ज़्यादा हो गई तो पेशेंट को डायरिया वगैरह भी हो सकते हैं GlyceroGelatin base के कारण। कि समझो कि नॉर्मल पेशेंट है और उसको कोई कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम नहीं है तो उसके अंदर ये प्रॉब्लम हो सकता है कि स्टूल काफ़ी सॉफ्ट हो जाना, बाउल मूवमेंट एनहांस होना, तो ये प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं कई बार GlyceroGelatin base suppository से। दूसरा जो बात है कि glycerol has also has a laxative action की जो हम कैथार्टिक्स की बात करते हैं, लैक्सेटिव की बात करते हैं, तो ग्लिसरॉल के पास एक ऑटोमेटिकली लैक्सेटिव प्रॉपर्टी तो है ही। उसके बाद can cause the rectal irritation due to the small amount of liquid present in them. जैसे आपने देखा कि एज पर ब्रिटिश फार्माकोपिया वाले फार्मूला में 84% ग्लिसरीन एंड जिलेटिन है, जबकि यूएसपी के अंदर 90% जितना उसके अंदर ग्लिसरीन एंड जिलेटिन है। मतलब कि small amount of liquid, water content तो काफ़ी कम है, जिसके कारण रेक्टल के अंदर कई बार वो इरिटेशन प्रोड्यूस करता है लो वाटर कंटेंट के कारण। बट ये प्रॉब्लम कई बार सॉल्व होता है कि जो ऑस्मोसिस होता है उसके कारण कि जो उसकी प्रॉपर फिजियोलॉजिकल इफेक्ट अंदर मिलती है रेक्टल कैविटी के अंदर, बट जब इंसर्ट किया जाता है उसके थोड़े समय के लिए वो इरिटेशन प्रोड्यूस होता है कि जब तक ऑस्मोसिस का प्रोसेस स्टार्ट ना हो। फिर unpredictable solution time, their solution time depend on the content and quality of the gelatin and age of the base. अब एज मतलब कि बेस कितना पुराना हो रहा है, साथों साथ आपने जो जिलेटिन यूज़ किया है उसकी क्वालिटी कैसी है, किसी क्वालिटी वाला, कितना अच्छे ग्रेड वाला आपने जिलेटिन यूज़ किया है, तो उसके बेसिस पर ये जो सॉल्यूशन टाइम मतलब कि उसका जो डिसोल्यूशन की जो suppository कितने टाइम में डिसॉल्व होती है।
सॉल्यूशन टाइम मतलब कि आपकी ये suppository और कुछ समय के बाद वो सॉल्यूशन फॉर्म में आ जाती है, dissolve हो जाती है, that is a solution time. तो सॉल्यूशन टाइम यहाँ पे अनप्रेडिक्टेबल है, कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकते because आपने क्वालिटी कैसे यूज़ की थी जिलेटिन की, जिलेटिन की क्वालिटी अच्छी होगी तो अच्छे लंबे समय तक वो अच्छे से जो है वो सस्टेन रिलीज प्रोवाइड कर सकता है, लंबे समय तक मेडिकेशन एंड जो बेस है उसको अच्छे से होल्ड करके रख सकता है। और लो क्वालिटी का जिलेटिन था तो जल्दी से वो सॉल्यूशन के अंदर कन्वर्ट हो सकता है। फिर एक डिसएडवांटेज है कि हाइग्रोस्कोपिक इन नेचर है, so they should be packed into the tight container and also have a dehydrating effect on the rectal and vagina mucosa leading to irritation. कि जो डिहाइड्रेटिंग इफेक्ट प्रोवाइड करता है, मतलब कि ऑस्मोसिस का प्रोसेस करवा के जो वाटर कंटेंट स्टूल के अंदर एनहांस करवा देता है, जिसके कारण ये क्या होता है, इरिटेशन प्रोड्यूस करवा सकता है। उसी तरह से vagina में भी जो डिहाइड्रेटिंग इफेक्ट के कारण इरिटेशन प्रोड्यूस कर सकता है। साथ ही साथ हाइग्रोस्कोपिक होने के कारण उसको आपको एयर टाइट कंटेनर्स के अंदर अच्छे से स्टोर करना होता है। Lubrication of the mould is essential, कि कई बार आपको लुब्रिकेशन यहाँ पे करना पड़ता है जब आप उसको प्रिपेयर करते हैं। कि जो SYNTHETIC FATS के अंदर हमने देखा कि वहाँ पे लुब्रिकेशन जरूरी नहीं है, बट GLYCERO-GELATIN के अंदर जो मोल्ड होते हैं उनको अच्छे से आपको लुब्रिकेट करने के बाद ही ये suppository जो है वो प्रिपेयर करनी होती है, वरना कई बार क्या होता है कि जिलेटिन जो है वो स्टिक हो जाता है आपके मोल्ड के अंदर। They are more difficult to prepare and handle. ये GLYCERO-GELATIN BASE है, काफ़ी केयरफुली बनाना होता है कि जब आप उसको प्रिपेयर करते हैं। And microbial contamination likely to occur due to gelatin. यहाँ पे जिलेटिन यूज़ होता है तो जिलेटिन के कारण माइक्रोबियल कॉन्टामिनेशन यहाँ पे हो सकता है, मतलब कि आपकी suppository के अंदर माइक्रोब्स की ग्रोथ हो सकती है। तो ज़रूरी है कि उसके अंदर आप कोई प्रिजर्वेटिव्स भी ऐड करें कि जिससे, या फिर एंटी माइक्रोबियल एजेंट ऐड करें और प्रॉपर एयर टाइट कंटेनर के अंदर अच्छे से स्टोर करके रखें। And gelatin is incompatible with drugs those precipitate with the protein, जैसे कि टैनिक एसिड है, tannic acid, ferric chloride and gallic acid वगैरह के साथ जो जिलेटिन क्या है इनकम्पेटिबल है, कि मतलब कि उनके साथ ये जिलेटिन का कॉम्बिनेशन प्रॉपर सूट नहीं होता, प्रेसिपिटेशन जैसे प्रॉब्लम्स आते हैं, तो ये सब डिसएडवांटेज है GLYCERO-GELATIN BASE के। अब जो ग्लिसरीन जिलेटिन बेस यूज़ करके आप जो ग्लिसरॉल suppository बना लेते हैं तो उसके मेन यूज़ क्या है, तो glycerin suppositories are rectal and laxative and cathartic for relieving the mild to moderate constipation. कि जैसे हमने बात की कि जो उसका एक डिसएडवांटेज कि जो नॉर्मल पेशेंट समझो कि उसको यूज़ करता है तो उसके अंदर ये स्टूल जो है वो सॉफ्ट करवा सकती है, स्टूल के अंदर वाटर कंटेंट एनहांस करती है। तो इसी को आप बेनिफिट के तौर पे बिना मेडिकेशन के समझो कि आप ये GLYCERO-GELATIN SUPPOSITORY बनाते हैं कि सिर्फ उसके अंदर ग्लिसरीन ही ऐड करवाते हैं एक्सेस अमाउंट में, आप उसके अंदर कोई मेडिकेशन ऐड नहीं करवाते, सिर्फ ग्लिसरीन के SUPPOSITORY बनाते हैं using the gelatin and water. तो ये SUPPOSITORY कैथार्टिक एंड लैक्सेटिव का काम करेगा और माइल्ड टू मॉडरेट कॉन्स्टिपेशन को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाएगी। And they are rectal use only, this means they are inserted into the back passes, मतलब कि सिर्फ रेक्टल के लिए ही यूज़ करना है, vagina के लिए ये यूजेबल नहीं है, बिकॉज ओनली रेक्टल SUPPOSITORY है ये for the treatment of constipation. And glycerin suppositories are use to empty the back passes of the stool which encourage the bowel to empty. मतलब कि जैसे हमने उसका डिसएडवांटेज देखा था कि जो बाउल मूवमेंट, बाउल मतलब कि आपके इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन की जो मूवमेंट है वो करवाता है इंक्रीज, जिससे क्या होगा कि इंटेस्टाइन की मूवमेंट इंक्रीज होने के कारण स्टूल जो है वो इजीली पास हो जाता है आपके रेक्टल कैविटी के थ्रू, एनस के थ्रू, और बाउल मतलब कि आपके इंटेस्टाइन जल्दी से एम्प्टी हो सकते हैं। तो कई बार कुछ ऐसे सर्जरीज के दौरान समझो कि बाउल को एम्प्टी करना है, उस वक्त भी ये ग्लिसरीन SUPPOSITORIES पेशेंट को दिए जाते हैं। तो ये था GLYCERO-GELATIN BASE और उनसे बनी ग्लिसरीन SUPPOSITORIES। नेक्स्ट जो वीडियो लेक्चर होगा पार्ट 4 SUPPOSITORIES के ऊपर, उसमें हम सोप ग्लिसरीन SUPPOSITORIES की ये जो ये सोप ग्लिसरीन यूज़ होते हैं एज वेल एज जो ये मैक्रोगोल वगैरह यूज़ होता है, तो उसके बारे में स्टडी करेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पार्ट 4 के अंदर। टिल देन ज्वाइन कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस करते हैं स्टडी मटेरियल की जो लेक्चर नोट को आप PHARMAROCKS के मोबाइल ऐप के ऊपर एक्सेस कर सकते हैं। IPhone and Google app store दोनों पे अवेलेबल है। Thank you for watching. Join करिए व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.